नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज इस नए वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। यहां पे दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश भूगर्भ जल विभाग की तरफ से दोस्तों भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। तो इसके लिए ऑल यूपी कोई भी अप्लाई कर सकता है, इस पर कोई भी एग्जाम नहीं है, सिर्फ आपको फॉर्म भरना है और उसी के बेस पे सिलेक्शन होने वाला है। यह लगभग आपके चार जिलों से भर्ती निकाली गई है, ठीक है। तो चार जिलों का मैं डिटेल में दिखाऊंगा कौन कौन सा जिला शामिल है, किस जिले से कितने पद हैं, फॉर्म कैसे भरना, स्टेप बाय स्टेप पूरा मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के घंटी को प्रेस कर लें, ताकि जो भी गवर्नमेंट की तरफ से भर्ती जारी हो उसका नोटिफिकेशन आपको स्वतः मिलता रहे, आप मिस ना करें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो दोस्तों मैं इसका ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले आपको थोड़ा सा शॉर्ट नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ वैकेंसी के बारे में, किस ज़िले से कितने पद हैं, क्या योग्यता चाहिए, कौन-कौन फॉर्म को भर सकता है। उसके बाद ऑनलाइन फॉर्म आपको कैसे भरना घर बैठे, वो भी मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, देखिए विभाग का नाम है भूगर्भ जल, ठीक है, पद का नाम है ब्लॉक कोऑर्डिनेटर। तेरह एक दो हज़ार चौबीस यानी कि तेरह जनवरी तक फॉर्म भर पाएंगे। पाँच तारीख से आपके दोस्तों फॉर्म शुरू हैं। टोटल पद की बात करें तो दोस्तों ये आपके चौदह हैं और ये एक ज़िले के हैं। कौन सा ज़िला है इसमें नीचे हम लोग देख लेते हैं फटाफट। तो ये दोस्तों मेरठ ज़िले हैं, ठीक है, मेरठ ज़िला है। टोटल चार ज़िलों से भर्ती आई है, तो मैं अभी अदर ज़िलों का भी आपको दिखाने वाला हूँ। योग्यता वगैरह सब कुछ आपको सेम लगेगी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नीचे की तरफ ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। यहाँ पे देखिए ये भी लिखा गया है कि एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर वाले कमेंट कर रहे थे वो भी इस पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं शिक्षा का स्तर all degree all subject, agriculture के अलावा और सभी लोग भी इस पे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे ग्रेजुएट आर्ट हो गया, सोशल साइंस हो गया, ठीक है, ये जितने भी इन्वायरमेंटल साइंस हो गया, ऑल सब्जेक्ट आपका साइंस है, बीएससी है, कुछ भी है, लेकिन आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पुरुष, महिला, विकलांग, भूतपूर्व सैनिक, खिलाड़ी कोई भी अप्लाई कर सकता है। बीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, एज इक्कीस से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। यहाँ नीचे आप देख पा रहे हैं राज्य उत्तर प्रदेश और यहाँ पे जनपद आपका मेरठ। क्लियर हो गया। चलिए एक जिले की तो आपकी हो गई मेरठ की। दूसरा आपका जो जिला यहाँ पे देखिए, अगला जो आपका है यहाँ पे भी आपका भूगर्भ जल विभाग की तरफ से तेरह तारीख लास्ट डेट है। यहाँ पे छः पद हैं, सेम योग्यता चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से। ये आपकी दोस्तों जनपद सहारनपुर से निकाली गई है। क्लियर है। राज्य है आपका उत्तर प्रदेश, सब कुछ सेम है, सैलरी वगैरह भी सेम है, एज भी आपकी सेम है। क्लियर हो गया। चलिए अगला जो आपका है जिला वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अगला जिला, यहाँ पे तीस पद है, ठीक है।
यहाँ पे आप देख पा रहे हैं विभाग का नाम भूगर्भ जल, पद का नाम है ब्लॉक कोऑर्डिनेटर। तेरह जनवरी तक फॉर्म भर पाएंगे। टोटल यहाँ पे तीस पद है दोस्तों। यहाँ पे योग्यता सेम है, ग्रेजुएशन आपका किसी भी सब्जेक्ट से होना चाहिए। नीचे आप देख पा रहे हैं कार्य का विवरण यहाँ पे दिया है, तो थोड़ा मैं दिखा देता हूँ। देखिए, each staff support will be be required reside at the given block H Q support, ठीक है। यहाँ पे ब्लॉक वगैरह में जो भी वर्क होंगे वो आपको सारे जो है कंप्लीट करने पड़ेंगे, यानी कि वर्क आपको करने पड़ेंगे। ऑफिस के भी आपको वर्क हो सकते हैं, अदर इस पे दोस्तों भूगर्भ जल से रिलेटेड भी आपके काम हो सकते हैं। क्लियर हो गया। यहाँ पे देखिए मैंने जैसा कि बताया कोई भी अप्लाई कर सकता है। सैलरी बीस हज़ार, इक्कीस से चालीस साल के बीच में एज है। जनपद आपका बांदा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों ये बांदा में आपकी तीस पद है। क्लियर हो गया। अगला जो आपका जिला यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे टोटल पद की बात करें दोस्तों तो पाँच पद है, ठीक है। यहाँ पे भी आपका विभाग का नाम है भूगर्भ जल विभाग। तेरह तारीख तक इसका भी फॉर्म भर पाएंगे। योग्यता दोस्तों आपकी सेम रखी गई है, कुछ भी चेंज नहीं है। महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी बीस हज़ार रुपये आपको मिलने वाली है। ये दोस्तों उत्तर प्रदेश जिला आपका झांसी। तो मैं आपको बता दूं इन भर्तियों के लिए ऑल यूपी आप किसी भी ज़िले से हैं, ठीक है, ऑल यूपी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चाहे आप जिस भी ज़िले के रहने वाले हों। तो इस तरह से ये रही आपकी भर्ती की अपडेट। आप दोस्तों आपको ऑनलाइन फॉर्म दोस्तों कैसे भरना है वो मैं मैं आप पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ, तो बिल्कुल आप वीडियो पे बने रहें।
तो दोस्तों इसका ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन में गूगल ओपन कर लेना, उसका टाइप करना है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है Seva Yojana U P dot nic dot in, ठीक है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। टाइप करने के बाद सीधा दोस्तों सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे नीचे आएंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेवा योजना वाला जो ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इस पर सीधा क्या करना है, हमको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करें कुछ इस तरह से नया इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले क्या करना, देखिए तीन लाइन आपको नज़र आ रही है, ध्यान से यहाँ देखिए बीच में, ठीक है, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, यहाँ पे देख पा रहे हैं ये, ठीक है, ये इसी पे क्लिक करना। तो पहले जूम थोड़ा सा हम कम कर लेते हैं और उसके बाद इस तीन लाइन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं साइड पे इस तरह से कुछ ओपन होगा, ठीक है। इसको ओपन होने के बाद क्या करना, नीचे की तरफ ड्रैग करना। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं न्यू अकाउंट और लॉगिन का ऑप्शन नज़र आ रहा है। तो देखिए इस पे करना क्या है, जो दोस्त भाई बहन पहली बार इस वेबसाइट पे आ रहे हैं उनको पहले क्या करना है, न्यू अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन जो न्यू आपका न्यू अकाउंट बना चुके, इससे पहले भी फॉर्म भर चुके, उनको लॉगिन करना पड़ेगा। तो पहले मैं न्यू अकाउंट कैसे बनाना वो मैं दिखा देता हूँ। तो आपको सीधा क्या करना है, इस न्यू अकाउंट वाले ऑप्शन पर दोस्तों सीधा क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आपको नज़र आ रहे होंगे, ध्यान से देखिए नीचे की तरफ
जॉब सीकर और एम्प्लॉयर। तो हमको क्या करना दोस्तों, इस जॉब सीकर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे जॉब सीकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नया पेज हमारे सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन वाला। ध्यान से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे मेंशन किया गया है mandatory all field sign up, कृपया अपने आधार के अनुसार विवरण जो है अंग्रेजी में भरें, जो आपके आधार कार्ड में है वही सेम यहाँ पे आपको भरना है। तो यहाँ पे देखिए स्टार लगा, फर्स्ट नेम ये आपको भरना कंपलसरी है, लास्ट नेम मिडिल नेम अगर है तो भर दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। फिर अपना आधार नंबर, फिर मोबाइल नंबर, फिर यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी क्लियर हो गया। फिर आप नीचे की तरफ देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपको फिल करना है अपनी डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, यहाँ पे मेल है फीमेल है जो भी है आपको सेलेक्ट कर लेना है। यूजर आईडी आपको स्वयं से बना लेना है, कुछ भी आप यूजर आईडी देख सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना ये यूजर आईडी आपको लिख लेना है, यही यूजर आईडी से आप लॉगिन करोगे। पासवर्ड आपको बना लेना है, सैंपल दिया है कैसे आपको बनाना है, जो पासवर्ड डालेंगे यहाँ वही यहाँ पे कंफर्म करेंगे और पासवर्ड बना लेंगे, ठीक है। पासवर्ड बनाने के बाद यहाँ पे देखिए इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे, ये कैप्चा यहाँ फिल करेंगे और नीचे आप देख पा रहे हैं ये वेरीफाई आधार पे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे ओटीपी जाएगी, डालेंगे और रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा। अब आप ये सोच रहे हो कि सर यहाँ पे दोस्तों भर के क्यों नहीं दिखा रहे हैं आप लोगों को, तो कारण ये है कि इस पे आप रजिस्ट्रेशन दोस्तों एक बार ही कर सकते हैं, क्योंकि आधार से लेता है तो हम ऑलरेडी यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं, हम दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं। आपको ये जानना है कि आपका इसका रजिस्ट्रेशन करना कैसे है, तो चैनल पर जाइए, मैंने वीडियो बना दिया, वो आप जाके देख के रजिस्ट्रेशन बिल्कुल ऐसे ही करना कर सकते हो। जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद आप क्या करोगे, लॉगिन here वाले ऑप्शन पे नीचे आपको नज़र आ रहा है, इस पर सीधा क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर दोस्तों क्लिक करेंगे तो लॉगिन वाला जो पेज है हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो जो अभी हमने यूजर आईडी बनाई वो यहाँ पे फिल करना है, पासवर्ड जो हमने बनाया यहाँ फिल करना है, ये कैप्चा यहाँ पे फिल करना है। चलिए फटाफट मैं अपना यहाँ पे डिटेल फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों फाइनली मैं अपनी सारा डिटेल जो भी था यहाँ पे मैंने फिल कर दिया। देखिए यहाँ पे यूजर आईडी हमने फिल की है, सिक्योरिटी रीजन को इसे हाइड किया, यहाँ पे पासवर्ड, यहाँ पे हमने कैप्चा फिल कर लिया है। उसका सीधे आप देख पा रहे हैं सबमिट वाले ऑप्शन पे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे हम इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे देखिए लॉगिन हो चुकी हैं, क्लियर है। अभी तक दोस्तों मैंने देखिए एक सौ बावन फॉर्म आपको कंप्लीट करके दिखाए हैं। इस समय देखिए इस पोर्टल पे 1208 भर्तियाँ चल रही हैं, ठीक है। जैसे दोस्तों आप इसको लॉगिन कर लेंगे रजिस्ट्रेशन के बाद तो ये स्टेप आपको कंप्लीट करना, ध्यान से आप देख लीजिए। व्यक्तिगत, ठीक है, संपर्क यानी कि एड्रेस वगैरह, शारीरिक शैक्षिक आपकी योग्यता क्या है, भाषा क्या जानते हैं आप, अनुभव है नहीं है, कौशल वरीयता घोषणा, ये आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। कैसे कंप्लीट करना है इसके लिए भी मैंने वीडियो दोस्तों चैनल पे बना के डाल दिया है, वो जाके आप देख सकते हो, ठीक है। ये करने के बाद क्या करना दोस्तों, नौकरी के लिए आवेदन करे वाले ऑप्शन पर सीधा दोस्तों क्लिक करना। चलिए दोस्तों इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे फिर से नया पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, तो हमको सेलेक्ट करना है शैक्षिक योग्यता, ठीक है। इस शैक्षिक योग्यता वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए स्नातक का आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है, तो हमको इस वाले बॉक्स पे सीधा क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमको थोड़ा सा वेट करना है। यानी कि दोस्तों क्या है, यहाँ से आप फिल्टर करते हैं, यानी जैसे आप योग्यता सेलेक्ट करते हैं और सर्च करते हैं तो उसी योग्यता के अनुसार जो भी भर्तियाँ चल रही होती है इस पोर्टल पे वो नीचे आपकी शो होने लग जाती हैं। जैसे अभी हम स्नातक लेवल की खोज रहे हैं तो यहाँ पे स्नातक लेवल वाली भर्तियाँ देखिए शो होना शुरू हो गई हैं। अब हम जिन भर्तियों के बारे में बात करना चाह रहे हैं, देखिए ध्यान से आप यहाँ पे इस भर्ती में अभी तक आवेदन जो है वो 113 फॉर्म कंप्लीट हो चुके हैं। क्लियर है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं विभाग का नाम भूगर्भ जल, भूगर्भ जल और यहाँ पे जनपद मेरठ, ब्लॉक कोऑर्डिनेटर का पद है। अंतिम तिथि है 13/1/2024, जैसा कि मैंने अभी आपको इसके बारे में दिखा भी दिया था। दूसरा आपका देखिए सहारनपुर का है, तीसरा आपका दोस्तों बांदा का है और चौथा दोस्तों आपका झांसी का है। चार ज़िले की मैंने आपको भर्ती बताई थी और चारों ज़िलों की जो भर्ती है वो आपके सामने है। तो चलिए जैसे फॉर्म भरना है, आप चाहो डिटेल तो देख भी सकते हो, नहीं चाहो तो नहीं भी देख सकते हो। जैसे रिक्त विवरण पे क्लिक करेंगे, ये डिटेल मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया है, वो ये जो भी डेटा है यहाँ पे शो होगा। तो मान लीजिए हमको नहीं देखना है, हम ऑलरेडी देख चुके हैं, तो आवेदन करे वाले ऑप्शन पे सीधा सीधा क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे फॉर्म जो है वो हमारा भर जाएगा। कैसे भर जाएगा, यहाँ पे देखिए जो वाइट वाली लाइन आपको नज़र आ रही है वो लाइन आगे की तरफ ऐसे आएगी और फॉर्म हमारा भर जाएगा। कुछ और नहीं करना है, बिल्कुल सिंपल तरीके से, आसान तरीके से फॉर्म कंप्लीट होते हैं। हाँ ये देखिए इस तरह से देखिए हमारा फॉर्म जो है वो एक कंप्लीट हो चुका है। देखिए एप्लीकेशन सेक सक्सेसफुली, ओके पे क्लिक कर देना। यहाँ पे फॉर्म हमारा एक दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अच्छा फिर से रीचेक करना है कि कैसे हुआ है नहीं हुआ, तो फिर से सेम प्रक्रिया करनी पड़ेगी। शैक्षिक योग्यता हमको क्या करना है, सेलेक्ट करना पड़ेगा दोस्तों यहाँ से ग्रेजुएशन, ठीक है। तो चलिए हम ले लेते हैं। फिर से खोजे वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक करना है। जैसे खोजे वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक करेंगे फिर से भर्ती शो होगी, ठीक है। तो एक पद मैंने आपको भर के दिखाया है मेरठ का। अभी और जिलों का भी बता, देखिए चारों जिलों का आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा कि आप बिल्कुल चारों जिलों का अप्लाई कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। एक बाई एक करके इसी तरह अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक चीज़ नई आप चीज़ आपको नज़र आ रही होगी, आवेदित तिथि, यानी कि 7 जनवरी को मैंने फॉर्म भरा तो डेट यहाँ पे मेंशन हो गई। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसी तरह पता चल पाता कि हमारा फॉर्म कंप्लीट हुआ है या नहीं। अगर इसके नीचे आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे कोई डेट मेंशन नहीं है, ठीक, यानी कि ये फॉर्म अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। अब देखिए अगर मैं चाहूँ तो इसका आप कैसे यहाँ से दोस्तों क्लिक करेंगे फिर से फॉर्म भर जाएगा। तो चलिए यहाँ पे दोस्तों फिर से क्लिक करते हैं, आवेदन करे पे क्लिक किया, देखिए रेड हो गया, फिर से हमारा फॉर्म भर जाएगा। इनका डिटेल मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया है। कहिए तो एक आध जिलों का मैं अभी आपको दिखा भी देता हूँ कि डिटेल देखना कैसे। मान लीजिए आप बाहर स्किप कर दिए हो, नहीं दिए हो, जो भी है। यहाँ पे देखिए सैलरी लगभग पच्चीस हज़ार बनी, देखिए बीस हज़ार रुपये तो आपकी जो है वो है, और विथ जो है टी ए डी ए भी आपको पाँच हज़ार यहाँ पे मिलने वाला है। तो यहाँ पे देखिए ओके पे क्लिक कर देना, दूसरा फॉर्म अभी हमारा जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे समस्त शैक्षिक योग्यता वाले ऑप्शन फिर, फिर से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे स्नातक वाले पे क्लिक करना है, फिर से खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। खोजे वाले ऑप्शन पे जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे भर्ती है वो फिर से शो होने लग जाएगी, ठीक है। थोड़ा सा दोस्तों वेट करेंगे, देखिए अभी भी आपकी जो भर्ती है वो शो नहीं हो रही है, थोड़ा सा वेट करेंगे और जैसे शो होगी तो हम दो ज़िलों का आपको कंप्लीट करके मैंने दिखा दिया है, इसी तरह आपको सभी ज़िलों का कंप्लीट करके देख लेना है, ठीक है। नीचे आप देख पा रहे हैं ये इस तरह से देखिए एक डेट यहाँ पे मेंशन हो गई, सात और सात यहाँ पे मेंशन हो गई, यानी कि दो ज़िलों का फॉर्म हमने कंप्लीट कर लिया है। आप देखिए तीसरे नंबर पे बांदा आपको नज़र आ रही होगी। चलिए इसका थोड़ा रिक्त विवरण मैं आपको बांदा का दिखा दे, तो इस पर क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, देखिए जो डिटेल मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं विभाग का नाम है भूगर्भ जल, तेरह एक दो हज़ार चौबीस इसकी जो है <clears throat> last date है, तीस पद हैं टोटल, पाँच तारीख से फॉर्म स्टार्ट है। योग्यता आपका दोस्तों स्नातक होना चाहिए, ठीक है। सैलरी यहाँ पे बीस हज़ार, यहाँ पे आप देख पा रहे हो उत्तर प्रदेश जनपद आपका बांदा है। क्लियर हो गया। आप जैसे चाहें तो आप यहाँ से भी फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, यहाँ से भी फॉर्म भर सकते हैं। तो इस पर क्लिक क्लिक करेंगे, जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे जो हमारा फॉर्म है वो देखिए इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे तीस तीन जो है ज़िलों का मैंने कंप्लीट कर लिया है। इसके लिए वापसी आने के लिए दोस्तों ये बैक नहीं जाना है, यहाँ क्लिक करके आना है बाहर। तो नौकरी के लिए आवेदन करने वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे मैं बता रहा हूँ सेम यही करिएगा। अगर आप अपने से कोशिश करते हो सीधा बाहर जाएंगे, ठीक है। इस साइड में थोड़ा सा सावधानी से काम करना है, साइड्स बहुत सही नहीं चलती है। ये देखिए बाहर आ गए, फिर से हमको शैक्षिक योग्यता सेलेक्ट करना है स्नातक, फिर से खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जो हमारा फॉर्म है वो फिर से कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा सा वेट करेंगे, अभी भर्ती जो है वो यहाँ पे दोस्तों शो होने लग जाएगी। देखिए अभी भी शो नहीं हो रही है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है। इसका सर्वर थोड़ा डाउन रहता है, लेकिन भर्ती शो होती है, ऐसा नहीं कि नहीं शो होती। देखिए तीन पद मैंने आपको भर के दिखाए, एक ये और एक ये, एक ये, ठीक है। लास्ट आपका बचा हुआ है, ये आपका झांसी का है, ठीक है, झांसी का है देखिए। तो चलिए झांसी वाले पे भी यही करेंगे, हम सीधा आवेदन करने वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे इसका जो फॉर्म है वो देखिए कंप्लीट हो चुका है। तो बिल्कुल आसान तरीके से आप फॉर्म को भर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसके पहले देखिए मैं एक चीज़ आपको बता दूं, थोड़ा दिक्कत होती है इसकी साइड में, अगर आप अच्छे से आराम से पेशेंस के साथ इसमें अप्लाई करेंगे तो हो जाएगा। अगर दोपहर में नहीं चल रही, शाम को नहीं चल रही, तो इसको आपको सुबह टाइम ट्राई करना है, ठीक है। सुबह टाइम अगर इसको ट्राई करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका ये हो जाएगा। सुबह इसकी साइड सही चलती है, क्लियर है। तो इस तरह से मैंने दोस्तों आपको चार जिलों का जो फॉर्म है वो भर के दिखा दिया है। इसमें दोस्तों बता दूं कि कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, ठीक है। फॉर्म भरना है, लिस्ट में अगर नाम आएगा तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से देखिए चारों जिलों को मैंने आपको भर के दिखा दिया है, तो आप लोग भी फटाफट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और इसी तरह के नए वीडियो पे। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के घंटी को जरूर प्रेस कर लें, ताकि जो भी भर्ती आए गवर्नमेंट की तरफ से उसका नोटिफिकेशन आपको स्वतः मिलता रहे। अगर आपको कोई कम जो है कमेंट करना है, कोई चीज़ जानना है, आपको कुछ भी नहीं समझ आ रहा, कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट करके दोस्तों मुझसे पूछ सकते हैं। अगर डायरेक्टली बात करना चाह रहे हैं तो दोस्तों जो इंस्टाग्राम का लिंक है वो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप इंस्टाग्राम ज्वाइन करके मुझसे डायरेक्टली भी बातचीत कर सकते हैं। अब इस वीडियो को दोस्तों समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।